नमस्कार, Sheela ki Rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ moong dal ke laddu. उम्मीद है आप सभी को पसंद आएगी। तो लड्डू बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन बने थे गाइज और इतने स्वादिष्ट बने थे गाइज कि मुंह में डालते ही घुल जा रहे थे। ये देखिए, इसमें मैंने बेसन का भी इस्तेमाल किया है और थोड़ा सा सूजी का भी इस्तेमाल की हूँ। तो आज मैं अलग तरीके से बनाई हूँ moong dal ke laddu. ये देखिए कितने अच्छे कलर भी आया है और थोड़ा सा मैं पिस्ता से इसे गार्निश कर दी हूँ तो देखने में भी अच्छे लग रहे हैं और खाने में तो अच्छे थे ही। ये देखिए मैं तोड़ के भी आपको दिखा रही हूँ कितने अच्छे बने हैं। देखिए, और जब बहुत ज़्यादा घी का इस्तेमाल भी मैं नहीं की हूँ। ये देखिए मुश्किल से मैं ढाई सौ ग्राम घी में बनाई हूँ इसे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं आपका। तो ये देखिए ये मूंग दाल है, लगभग 400 ग्राम मूंग दाल है। ये देखिए, तो अभी ये धुले नहीं है, इसको मैं धुलूँगी अच्छे से। ये देखिए, तो आप कम ज़्यादा कर सकते हैं इसे। ये देखिए बेसन है, तो इसको भी मैं घर पे ही तैयार की हूँ। बेसन भी लगभग डेढ़ सौ ग्राम है। ये देखिए, तो इसको मैं चने के दाल से ही घर पे ही बनाई हूँ, पीसी हूँ। तो घर का बनी हुई चीज़ें तो गाइस बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। और ये देखिए मूंग दाल को मैं अच्छे से धो लूँगी, लगभग चार पांच पानी अच्छे से रगड़ रगड़ के धो लूँगी। इस तरीके से आप देखिए, इस तरीके से आप हाथों से मसल मसल के धो लीजिए। ये देखिए, क्योंकि इसमें ना सफ़ेद सफ़ेद पानी छूटता है। अब जब आप धोएंगे ना तो थोड़ा सा पॉलिश वॉलिश रहती है, तो इसे चार पांच पानी अच्छे से रगड़ रगड़ के धो लीजिएगा और छन्नी में छान लीजिएगा। ये देखिए कढ़ाई रख दी हूँ मैं गर्म होने के लिए। अब मैं जो दाल धुली थी उसको मैं डाल के इसे अच्छे से भुनेंगे हम। तो आप चाहें तो बिना भुने भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा ना आप धुल उल लेंगे ना तो और ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि बाहर मार्केट में तो जानते हैं केमिकल वगैरह भी लगाए रहते हैं दाल में पॉलिश वॉलिश करने के लिए, तो इसलिए धुल के ही इस्तेमाल करना चाहिए। तो ये देखिए इसे मैं अच्छे से भूनूंगी लगभग पंद्रह मिनट के लिए। पंद्रह मिनट के बाद आपको मैं दिखाऊंगी। ये देखिए इस तरीके से लगातार आप चलाते जाइए और मीडियम फ्लेम पे ही भूनिएगा, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं भूनिएगा, नहीं तो आपके दाल जल जाएंगे। ये देखिए, और इसे लगातार चलाते रहे। शुरू में तो ये थोड़ा सा चिपकता है, लेकिन बाद में सही हो जाता है। जब ये दाल आपके भुन जाएंगे ना तो कढ़ाई में नहीं चिपकेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल भी कढ़ाई में चिपक नहीं रहे हैं। ये देखिए दाल हमारे भुन चुके हैं। ये देखिए कितना बढ़िया कलर भी आया है दाल का। ये देखिए, अब मैं इसे गैस से उतार लूँगी और ठंडा होने दूँगी। ठंडा होने के बाद ही इसे पीसिएगा गाइस। ये देखिए मैं चीनी जो ली थी उसको पीस रही हूँ। तो चीनी मेरा लगभग 400 ग्राम चीनी है। जितना मैंने दाल लिया था मूंग का उतना ही चीनी भी ली हूँ और साथ में हरी इलायची भी है। तो आप कोशिश करें कि चीनी की मात्रा जितना आपका बेसन और दाल है उतना ही रखें। तो बेसन को तो मैंने नहीं इसमें जोड़ा है, केवल दाल जितना मैं ली थी उतना ही चीनी ली हूँ, 400 ग्राम के लगभग। अगर आपको कम मीठा पसंद है तो चीनी की मात्रा कम कर सकते हैं। तो लड्डू तो थोड़ा मीठा ही ज़्यादा अच्छा लगता है गाइस। ये देखिए मैंने इसमें ग्राइंडर में इसे ग्राइंड कर लिया है, पीस लिया है। और इसे देखिए छन्नी की सहायता से आप छान लें, जो भी इलायची के छिलके वगैरह रहेंगे ना वो बाहर आ जाएंगे, ताकि लड्डू खाते समय आपके मुंह में ना आए। ये देखिए इस तरीके से आप चीनी को छान लें। अगर आपके पास तगाड़ है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं लड्डू में, तो उसका टेस्ट तो और ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो मेरे पास था नहीं और बनाने का टाइम नहीं था, नहीं तो मैं तो घर पे ही बना लेती हूँ चीनी का बूरा। तो बूरा हो तो और ही ज़्यादा बढ़िया लड्डू बनते हैं, और नहीं है तो आप चीनी को पीस कर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए एक बड़ा चम्मच में desi ghi ले ली हूँ कढ़ाई में, कढ़ाई को मैंने साफ़ कर लिया है। और ये देखिए बादाम रोस्ट कर रही हूँ। तो आप अपनी मनपसंद अनुसार ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल इसमें कर सकते हैं। तो केवल काजू और बादाम ही मैं डाल रही हूँ इसमें, और कुछ नहीं डालूँगी। ये देखिए चाहे तो आप इसमें गोंद का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो बच्चों के खाने के लिए बना रही हूँ तो बच्चे कम पसंद करते हैं उसे। ये देखिए इस तरीके से आप ड्राई फ्रूट्स अपना भून लें ड्राई रोस्ट। अब देखिए इसको मैं अच्छा निकाल ले रही हूँ प्लेट में। बहुत ज़्यादा जलाइएगा नहीं गाइस, नहीं तो कड़ुआपन आ जाएगा। ये देखिए इस तरीके का जब कलर आ जाए तो आप निकाल लीजिए। ये देखिए और इसे ठंडा होने के बाद मैं दरदरा पीस लूँगी। आप चाहे तो काट भी सकते हैं, लेकिन काटने से ना गाइस लड्डू जो है ठीक से बनते नहीं हैं गोल गोल, तो इसलिए थोड़ा सा हल्का सा दरदरा पीस लेती हूँ। ये देखिए घी का इस्तेमाल मैं और कर रही हूँ, लगभग एक बड़ा चम्मच और डाली हूँ घी में। अब जो मैं बेसन ली थी अब उसको भूनूंगी। ये देखिए मैं प्लेट में निकाल के रख ली हूँ ड्राई फ्रूट्स को। ये देखिए सब सूजी है, तो सूजी थोड़ा सा मैं इस्तेमाल डालूंगी ज़रूर लड्डू में, इससे लड्डू का स्वाद बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है, आता है। ये देखिए सूजी को गोल्डन भून लेंगे घी में। ये देखिए, तो सूजी डाल लीजिएगा ज़रूर गाइस, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था। मैं तो पहले नहीं डालती थी लड्डू में, लेकिन मैंने इस बार डाला है और बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। ये देखिए, तो सूजी हमारी भुन चुकी है। अब मैं इसमें बेसन डालूँगी। ये देखिए, तो ये घर का पिसा हुआ बेसन है, तो बेसन की मात्रा डेढ़ सौ ग्राम है। ये देखिए, तो आप कम ज़्यादा कर सकते हैं बेसन की मात्रा भी। और लगभग 400 ग्राम मेरा मूंग की दाल है। तो मूंग की दाल अभी गर्म है तो इसलिए थोड़ा सा उसको बाद में मैं डालूँगी। ये देखिए, इसे लगातार चलाते रहिएगा और फ्लेम को आप धीमा ही रखिएगा, मीडियम पे रखिएगा, ताकि आपका जो बेसन वगैरह है जले नहीं। ये देखिए, और लगातार चलाते ही रहिएगा गाइस। ये देखिए, इस तरीके से कलछी से आप दबाते रहिएगा ना, तो इसमें जो गुठलियाँ हैं वो नहीं पड़ेंगी, फूट जाएंगी। ये देखिए, दाल हमारे ठंडे हो चुके हैं। अब मैं इसको पीसने जा रही हूँ। ये देखिए, जो मूंग की दाल मैं भून के रखी थी, तो उसे ठंडा करके ही पीसिएगा गाइस, गरम गरम मत पीसिएगा, नहीं तो पिसाएगा नहीं अच्छे से, क्योंकि ठंडा होने के बाद ना थोड़ा सा कुरकुरी हो जाती है। ये देखिए, इसको मैं मिक्सी में पीस लूँगी, अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। गाइस इस तरीके से लड्डू बनाएंगे ना गाइस, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे लड्डू। थोड़ा टाइम तो लगता है मूंग की दाल के लड्डू बनाने में, थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है, लेकिन टेस्टी बनते हैं गाइस। और बेसन के लड्डू से भी ज़्यादा अच्छे बनते हैं। ये देखिए, इसको इस तरीके से पीस लीजिए, बहुत महीन भी नहीं करिएगा और बहुत ज़्यादा दरदरा भी नहीं रखिएगा। ये देखिए, अब मैं इसमें जो मूंग के दाल के पीस के रखी थी उसको मैं डाल रही हूँ। ये देखिए, इस तरीके से आप डाल दें, थोड़ा थोड़ा करके डालें। ये देखिए, और चलाना बंद नहीं करिए, चलाना बंद कर देंगे ना तो आपका जो मिश्रण है कढ़ाई में लग सकता है। तो इसे लगातार आप चलाते भी रहें, चलाना ना छोड़ें। ये देखिए, और इसे मैं थोड़ा देर भूनूंगी, लगभग पाँच मिनट के लिए अच्छे से इसे भून लूँगी। उसके बाद घी का इस्तेमाल करेंगे हम। ये देखिए, इसे भूनते हुए मुझे पाँच मिनट हो चुके हैं। ये देखिए, कलर भी चेंज होने लगा है, आप देख सकते हैं पहले कैसे कलर था, अब कैसे कलर है। ये देखिए, इसमें लगभग पचास साठ ग्राम घी और इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। ये देखिए, तो घी आप शुरू में बहुत ज़्यादा ना डालें, धीरे धीरे आप डालते रहें। इससे क्या होगा, आपके जो लड्डू में घी की खुशबू है वो बरकरार रहेगी। पहले से आप घी डाल देते हैं ना ज़्यादा मात्रा में, तो उसको भूनते भूनते उसकी खुशबू निकल जाती है। तो हम तो यही आपको सलाह देंगे कि आप घी का इस्तेमाल थोड़ा-थोड़ा करते रहें। ये देखिए, और इसे लगातार चलाते रहें। ये देखिए, इसे अच्छे से भूनना है, कच्चा बिल्कुल नहीं रखना है। और ये देखिए ड्राई फ्रूट जो मैं भून के रखी थी वो ठंडे हो चुके हैं, उसको मैं देखिए मिक्सी में दरदरा पीस लूँगी, ग्राइंड कर लूँगी। तो इसको भी गरम गरम मत पीसिएगा गाइस, ठंडा होने के बाद ही पीसिएगा, तभी पिसाएगा। ये देखिए जो मिश्रण है देखिए हमारे तैयार हो चुका है, भून के तैयार हो गया है। और देखिए घी भी छोड़ने लगा है। तो मैं बहुत ज़्यादा घी का इस्तेमाल नहीं करती हूँ लड्डू में, क्योंकि हमारे यहाँ मरीज़ है ना, हार्ट के पेशेंट है, तो इसलिए मैं बहुत ज़्यादा घी का इस्तेमाल नहीं करती हूँ। कोशिश करती हूँ कि कम से कम घी में बनाऊँ लड्डू वगैरह, ताकि मरीज़ भी खा सके। वैसे ज़्यादा तो नहीं देती हूँ उनको, थोड़ा ही देती हूँ, बच्चे ही खाते हैं ज़्यादातर। तो देखिए आटे का कलर कैसे चेंज हो गया है, आप खुद देख सकते हैं, पहले कैसे था अब कैसे हो गया है। तो देखिए इस तरीके भूनने के बाद ना ऐसे ही कलर हो जाना चाहिए, क्योंकि मूंग दाल को भूनना बहुत ज़रूरी होता है। नहीं भूनेंगे तो फिर वो कच्चापन लगेगा लड्डू खाते समय। ये देखिए जो ड्राई फ्रूट्स में पीस के रखी थी उसको भी मैं डाल रही हूँ। तो इसे दरदरा ही पीसी हूँ। ये देखिए, तो काट के मैं नहीं डालती हूँ गाइस, नहीं तो थोड़ा सा लड्डू बनाने में दिक्कत आती है, तो इसलिए इसको पीस लेती हूँ दरदरा। ये देखिए थोड़ा सा ठंडा हो गया है मिश्रण, मैं गैस बंद कर दी हूँ, नीचे रख दी हूँ कढ़ाई को। अब मैं इसमें चीनी जो पीस के रखी थी उसको मिला रही हूँ। तो चीनी भी थोड़ा थोड़ा करके डालें, एक साथ लगातार ना डालें, थोड़ा थोड़ा करके डालें। तो चीनी डालने के बाद ना आपको लगेगा कि ये बंधाएगा नहीं, कैसे है, सूखापन थोड़ा सा हो जाता है, तो आप इसमें घी का इस्तेमाल और कर सकते हैं। मैंने भी किया था, वो थोड़ा स्किप हो गई, आप डालिएगा ज़रूर घी। तो इससे क्या होगा, आपके जो चीनी है पिघल जाएगी आराम से। ये देखिए आप चलाते रहिएगा और थोड़ा सा घी का इस्तेमाल दो चम्मच और डाल दीजिएगा। ये देखिए मैंने भी किया था पर वो स्किप हो गई। ये देखिए, और इसे जैसे आप ठंडा करेंगे ना तो हाथ से अच्छे से मिक्स हो जाएगा, बहुत ज़्यादा गरम गरम भी नहीं करिएगा, नहीं तो आपके हाथ जल जाएंगे। ये देखिए ठंडा होने के बाद देखिए कितने अच्छे से लड्डू बन रहा है, आप खुद देख सकते हैं। एक हाथ से आप बनाते जाइए और एक हाथ में घी लगा के ऐसे टर्न करते जाइए। ये देखिए हिलाते जाइए, देखिए लड्डू आपके गोल बनने लगेंगे, आप खुद देख सकते हैं। एक हाथ से मैं बना रही हूँ, एक हाथ से देखिए टर्न कर रही हूँ, और लड्डू देखिए कितने अच्छे अच्छे बन रहे हैं, चिकने चिकने बन रहे हैं। तो ड्राई फ्रूट्स को आप पीस के डालेंगे ना तो गाइस लड्डू आपके बहुत अच्छे बनेंगे, गोल गोल बनेंगे। और आप काट के डालेंगे ना तो थोड़े टेढ़े मेढ़े बनते हैं ड्राई फ्रूट्स की वजह से। ये देखिए फटाफट मैं लड्डू बना ले रही हूँ। तो बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं होने दीजिएगा गाइस, नहीं तो आपके लड्डू नहीं बनेंगे। ये देखिए इस तरीके से आप सारे लड्डू बना के रख लें। तो बहुत ही आसान है, लेकिन थोड़ा टाइम तो लगता है।
दाल को भूनने में, धोने में, ये सब चीज़ें करने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन लड्डू बहुत अच्छे बनते हैं। और ये लड्डू तो सबको पसंद आते हैं, बच्चों को भी पसंद आते हैं, बड़ों को भी पसंद आते हैं। तो हमारे यहाँ तो बहुत पसंद करते हैं। मैं तो ज़्यादा मात्रा में ही बना के रखती हूँ, लगभग दो किलो के लगभग तो बने ही हैं। ये देखिए, मैं डब्बे में भर के रख दूँगी, स्टोर करके रख दूँगी। लगभग एक महीना तक तो खाएंगे ही खाएंगे बच्चे। ये देखिए, इस तरीके से सारे लड्डू बन के तैयार हो गए हैं, आप खुद देख सकते हैं। ऐसे मैंने पिस्ता से गार्निश की हूँ। थोड़ा सा आप पिस्ता वगैरह लगा देते हैं ना तो अच्छा लगता है देखने में भी। आप चाहे तो ना भी लगाएं तो चलेगा। ये देखिए लड्डू का कलर भी देखिए कितना सुंदर हुआ है। ये देखिए। तो गाइस, वीडियो ज़रा से भी पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और वीडियो ज़रा से भी अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। देखिए आप भी खा लीजिए लड्डू। Thanks for watching, bye. मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ।